क्या सास बन सकती है मा अरे क्यों रे काम में ध्यान नहीं है जो सबजी में नीरा नमक भर दिया मुफ्त में रोटी तोड़ने के आदत पड़ी हुई है यह सब यहां नहीं चलेगा सुनैना की शादी कुछ महिनों पहले ही वासू से हुई है जिसके बाद से उसकी जिन्दगी इस नर्क में जल ही रही है और अब यही सुनैना की आम जिन्दगी है जिसमें उसकी सास हर छोटी बात पर और कभी-कभी तो बिना किसी बात के बहस उसे परिशान कर खरी-खोटी सुनाती ही रहती है सास की आवाज सुन सुनैना भागती हुई उसके पास आती है क्या हुआ माजी तुझे पता है मेरे पैरों में दर दर आता है तो मुझसे बतला लेने के लिए टीवी कारी मोट इतनी दूर रख दिया अरे मुझे ज़्यादा खड़ा कर पैर तुड़वाना चाहती है क्या आज पूरा दिन तुए एक पैर पर काम करेगी अगर कही दूसरा पैर जमिन पर रखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा सास और सुनेना की ये कहानी उसके ननज सिम्मी बहुत करीब से देख रही होती है जिस वज़े से उसके मन में ससुराल और सास के लिए डर बनने लगता है इसी तरह दिन बीटते हैं एक शाम वासु और सुनेना साथ बैठे होते हैं क्या बात है तुम दिन पर दिन कमजोर कैसे होती जा रही हो नहीं तो आपको ऐसे ही लग रहा होगा मैं बिल्कुल छीक हूँ वो सकता है पर चलो त्यान रखना मुझे कुछ काम है ऐसा बोल जैसे ही वासु जाता है तबी सिम्मी वहां आ जाती है भाबी अब भाई को मा के बारे में बता क्यों नहीं देती वो आपके साथ बहुत गलत करती है क्या सारे ससुराल वाले ऐसी ही होते हैं भाबी मुझे तो शादी नहीं करनी बहुत दर लगता है मुझे अरी तुम बेकार ही टेंशिन ले रही हो ऐसा कुछ नहीं है मुझे पता है तुमारा ससुराल बहुत अच्छा है इसलिए खुशी-खुशी ससुराल की तैयारी करो सिम्मी तो वहाँ से चली जाती है लेकिन सुनेना उसकी बातों से सोच में पढ़ जाती है कुछ दिनों बाद सुनेना के मम्मी पापा और भाई उनकी घर आते हैं जिने देख सास हैरान रह जाती है आप लोग, सुनेना से मिलने आए है अरी बहू, देक तो तेरे मम्मी पापा आये है जी नहीं, आज हम यहाँ लड़की नहीं, लड़के वाले बन कर आए है हा मा, मैंने ही सिम्मी और शरत के रिश्टी की बाद मम्मी पापा सकी थी शरत हमारी सिम्मी के लिए परफेक्ट है बेटे की बात मानते हुए उसकी मां रिष्टे के लिए मान जाती है पर अब सिम्मी के मन में ससुराल का डर और ज्यादा बढ़ जाता है जैसे यहां मां भावी पर सुल्म करती है ये भी पक्का अपनी बेटी का बदला लेने के लिए ही मुझसे शादी कर रहे हैं इसी सब के बीच देखते ही देखते सिम्मी शरत की शादी हो जाती है और सास के नाम से डरी, सहमी, सिम्मी ससुराल पहँच जाती है जहां पहुँचते ही वो डरते हुए बोलती है मम्मी जी मैं अभी पूरे घर का काम कर दूँगी और जॉब भी छोड़ दूँगी जैसे आप कहोगी मैं सब कुछ वैसी ही करूँगी हरे इतना डर क्यों रही हो और अभी घर आई हो कोई काम करने की जरूरत नहीं नई शादी है कुछ दिन आराम करो घूमो फिरो रही बाद घर या जॉब की तो वो तुम्हारी चोईस है कोई तुम्में नहीं रोकेगा सास का ऐसा व्यवार देख सिम्मी हैरान रह जाती है और अपनी भाबी सुनैना का ससुराल में पहला दिन सोचने लगती है चलो हो गया कारेक्रम खतम जाब आसु आराम कर बहू तु अपने काम पर लग जा काम से मेरा मतलब है घर का काम क्योंकि अब से तुम इसके अलावा और कोई जाब बाब नहीं करोगी हाँ क्या हुआ कहा खो गई लगता है सपनों में ही गूमने लगी ससुराल की ऐसी इमेज सिम्मी ने कभी सपने में भी नहीं सोची थी अपने आपको बहू नहीं बेटी सुन उसे बहुत हैरानी होती है लेकिन जैसे जैसे समय बीटता है तो अब सिम्मी को किसी भी जग़ से ज़्यादा ससुराल अच्छा लगने लगता है एक दिन सिम्मी सब से मिलने माई के आती है तो अपनी मा को भावी पर चिलनाते हुए देखती है अरे करम जली अगर मुझे इतना ही पैसा खर्च करना होता तो तेरी जग़े घर में नौक रानी ना रख लेती तुझे लेकर आई जिस नौक रानी का पैसा बचे पर तू तो उससे भी ज़्यादा खर्चा करा रही है बस मा तुम्हें कोई कुछ बोलता नहीं तो हर हद पार करोगी क्या अगर यही सब मेरी सांस करे तो अरे तो उनकी बेटी को जिन्दा गार दूंगी तुम्हारे और उनके अंदर यही तो फर्के मा तुम उनकी बेटी के साथ क्या क्या करती हो सब कुछ पता होने पर भी वो तुम्हारी बेटी को पलकों पर बिठा कर रखते हैं एक आप है, उनकी बेटी को अपनी बेटी जैसा तो क्या बहु तक नहीं समझती मा आपको सुनकर मिर्ची जरूर लगीगी लेकिन मेरी सास, मेरी मा से अच्छी मा और सास दोनों है इस पर सिम्मी अपनी मा को अपने ससुराल और उसकी प्यार के बारे में सब कुछ बताती है जिसे सुन सुनैना की सास को अपनी हर गलती का एहसास होता है अगर वो चाहते तो आराम सी अपनी बेटी का बदला मेरी बेटी से ले सकते थे पर उन्होंने ऐसा नहीं किया और तुझे हमसे भी ज्यादा प्यार दिया तुम दोनों ही मुझे माफ कर दो इसके बाद तो जैसे सुनेना की सास का रूप पूरी तरह बदल जाता है मिशन सेक्सेस्पुल रिवेंज लेना है क्या